स्वागत है बच्चों आपका हमारे चैनल पर। आज हम जानने वाले हैं प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र कक्षा नौ का विषय सामाजिक विज्ञान का। इससे पहले हमने दो विषयों के कर लिए हैं और भी विषयों के डलते जा रहे हैं, आप देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। प्रश्न नंबर एक है, फ्रांस की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन होगा अ सत्रह सौ नवासी। अगला है, फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस है। ब। अगला है, फ्रांस की क्रांति किसके शासनकाल में हुई थी? लुइस सोलह के काल में हुई थी। अ। अगला है, पालनपुर गांव में मुख्य व्यवसाय कौन सा था? खेती थी। उत्तर होगा स। अगला है, पालनपुर गांव में कितने परिवार रहते थे? 450। द। सभी प्रश्न आप देखेंगे जो हमने आपके जो गृह कार्य आते थे उसमें से लिए गए हैं, इसलिए आगे भी जो गृह कार्य आते हैं आप सॉल्व करते रहिए, उसमें से सारे प्रश्न आपको मिलेंगे। छठा है, भारत की सबसे पूर्वी देशांतर कौन सी है? उत्तर होगा ब, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व। अगला है, निम्न में से कौन महान हिमालय की श्रेणियां हैं? उपयुक्त सभी। द। अगला है, हिमालय की सबसे सतत एवं सर्वाधिक ऊंचाई वाला श्रृंखला कौन सी है? हिमाद्री। स। अगला है, भारत में सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? ब, कंचनजंगा। अगला है, महान हिमालय में स्थित दर्रा कौन सा है? नाथुला दर्रा। अ। अगला है, उत्तरी मैदान के निर्माण में किस नदी का योगदान नहीं है? उत्तर होगा गोदावरी। द। अगला है, ब्रह्मपुत्रा नदी में स्थित एक द्वीप का नाम क्या है? माजुली द्वीप। ब। अगला है, भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश कौन सा है? भारत का सबसे उत्तरी अक्षांश है सैंतीस डिग्री छः मिनट द। अगला है, कर्क रेखा भारत के किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? उत्तर होगा मध्य प्रदेश। स। अगला है, निम्न में से कौन भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है? जम्मू कश्मीर। स। अगला है, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? आठ है। स। अगला है, अरब सागर में स्थित एक द्वीप समूह का नाम बताइए। उत्तर होगा स, लक्षद्वीप, अरब सागर में है। अगला है, कुमायूं हिमालय किन दो नदियों के बीच में बसा है? उत्तर होगा सतलुज और काली। स। अगला है, दून किसे कहते हैं? दून निम्न हिमालय और शिवालिक के बीच की घाटी को कहते हैं। उत्तर होगा अ। अगला है, अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज कितने एस्टेट में बटा हुआ था? उत्तर होगा तीन। ब। तो बच्चों ये था हमारा सामाजिक विज्ञान का आज का प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र। इसके साथ ही जुड़े रहिए चैनल के साथ, ताकि आप आगे भी इसी प्रकार पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें।